आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel devine music में। आज मैं आपको बताऊंगी कार्तिक मास यानी कार्तिक का महीना इतना शुभ क्यों माना जाता है। कार्तिक के महीने में माता लक्ष्मी जी और विष्णु भगवान जी की पूजा का बहुत अधिक महत्व है। इस महीने में तुलसी पूजन का भी बहुत महत्व है। अब मैं आपको बताऊंगी कार्तिक नहान यानी कार्तिक नहाने से क्या फल मिलता है। शास्त्रों में कार्तिक स्नान का बड़ा महत्व बताया गया है। हिंदू शास्त्रों के अनुसार कार्तिक माह में व्रत, स्नान और दान का बहुत ही ज़्यादा महत्व है। मान्यता इससे पाप का नाश होकर सुख, शांति और मोक्ष की प्राप्ति होती है। कार्तिक मास में तुलसी पूजन कैसे करें? कार्तिक मास में रोजाना सुबह उठकर सभी कामों से निर्वृत्त होकर स्नान कर लें। इसके बाद साफ वस्त्र धारण करके एक लोटे में स्वच्छ जल भर लें। इसके बाद तुलसी के पौधे की जड़ में धीरे धीरे अर्पित करें। इसके साथ ही तुलसी के गमले में स्वास्तिक चिन्ह बना लें। अब मैं आपको बताऊंगी कार्तिक मास का इतना महत्व क्यों है, कार्तिक मास की क्या कहानी है। कार्तिक मास में भगवान विष्णु धरती पर जल में वास करते हैं, इसलिए इस महीने में ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करने का विशेष महत्व है। उनतीस अक्टूबर से कार्तिक मास का आरंभ हो गया है। कार्तिक मास में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए, उनकी कृपा प्राप्त करने के लिए आपको इस कथा का रोजाना पाठ करना चाहिए। कार्तिक स्नान का समय है 27 नवंबर को ब्रह्म मुहूर्त से कार्तिक पूर्णिमा का स्नान और दान प्रारंभ हो जाएगा। उस दिन ब्रह्म मुहूर्त प्रातः पाँच बजकर पाँच मिनट से सुबह पाँच बजकर उनसठ मिनट तक है। ब्रह्म मुहूर्त से दिन भर कार्तिक पूर्णिमा का स्नान दान चलेगा। कार्तिक पूर्णिमा का शुभ मुहूर्त या अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर साढ़े बारह बजे तक का है। घर में दीपदान कैसे करें? कई लोग पीतल, चांदी और मिट्टी के दियों पर दीपक रखकर दान करते हैं, तो वहीं कई लोग सिक्कों पर रखकर भी दान करते हैं। ज्योतिषाचार्य की माने तो दीपदान चावल पर दिया रखकर करना चाहिए। इसके साथ फल, अनाज आदि रखकर शुभ माना जाता है। कार्तिक मास क्यों मनाया जाता है? कार्तिक मास भगवान विष्णु की पूजा के लिए सबसे खास माना गया है, इसलिए इस महीने में विष्णु प्रिया तुलसी की पूजा करना भी बहुत अच्छा माना जाता है। इसे पूरे महीने में तुलसी के पौधे के नीचे घी का दीपक जलाकर रखने की परंपरा है। ऐसा करने से आपको धन लाभ होता है और आपके घर में माता लक्ष्मी का वास होता है। कार्तिक मास की कथा में कितने अध्याय हैं? कार्तिक मास की कथा में 26 अध्याय हैं। कार्तिक मास में कौन सा पाठ करना चाहिए? यह महीना स्नान दान के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। इसके अलावा कार्तिक मास में विष्णु जी और तुलसी माता की पूजा करने से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। कार्तिक महीने में तुलसी पत्र से श्री विष्णु की पूजा करनी चाहिए। ऐसे ही अच्छी अच्छी जानकारी के लिए, धार्मिक जानकारी के लिए, कथाओं के लिए, त्योहारों की कथाओं के लिए मेरी YouTube channel devine music को लाइक और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।